इसकार दोस्तों मेरा नम मेहंदर तुरी है और मैं आपका स्वागत करता अपने यूटूब चैनल टेक्टू मेहंदर में तो फ्रेंड आज हम जानेंगे कि अपना इमेज का अपना बीडियो कैसे बनाए तो उसे के बीसे में हम लोग बात करने वाले हैं कि बहुत ही आसान तरीकों से हम अपना इमेज का वीडियो कैसे बना पाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक एक अप्लिकेशन इंस्टॉल करना पड़ देगा फ्रेंड तो उसके लिए हम प इसमें हम क्लिक करेंगे चले इसमें क्लिक कर देते हैं और इसको हम इंस्टाल कर लेते हैं यह जो है फोटो वीडियो मेकर विट मियूजिक इसको हम इंस्टॉल कर लेते हैं इसका rating 4.2 है जो बहुत ही अच्छा है इसका comment भी बहुत है अच्छा है तो इस app को हम लोग download कर लेते हैं मेरा तो download है open कर लेते हैं इसको open कर रहे हैं तो यह हमारा उपेन हो गया है अब यहां देखे फ्रेंट बहुत सारा इंटरफेस है तो हमको यहां क्रिएट पर क्लिक करना है और अपना प्रोजेक्ट बनाना है और इसमें क्लिक करके बनाया हुआ प्रोजेक्ट अब देख पाएंगे फ्रेंट पर क्लिक करेंगे फ्रेंट इसके बाद यहां से photo choice कर लेंगे यह तीन photo हमारा आ गया है choice okay इसको okay पे click करेंगे यहां पर जो है इस पे click कर देंगे हम Delhi देखे मेरा तीन photo आ चुका है यहां पर तो friend इसके बाद हमको फिर से okay करना पड़ेगा इसको हम और अच्छी तरह से कैसे कर सकते है इसको और अच्छी तरह से यहां दिखिए थीम दिया हुआ है उस थीम को आप अप्लाइ कर पाएंगे देखिए इसमें अगर टच के तो थीम अप्लाइंग हो रहा है यह देखिए यहां बहुत सारे थीम अगर हम दूसरे नंबर पर करें तो दूसरा नंबर भी अप्लाइ हो रहा है और यहां पर आप कुछ भी एड़ कर सकते हैं यह देखिए यहां पर आप म्यूजिक एड़ कर सकते हैं टेक्स्ट एड़ कर सकते हैं इमोजी एड़ कर सकते हैं तो फ्रेंट यह देखिए हम टेक्स्ट एड़ करके दिखा देते हैं आपको तो यहां पर मेरा नाम महंदर है एम लिखते हैं और इसको डन करते है इसके बाद इसको कलर दे देते हैं यह देखे इसके बाद सेडो इसका भी दे देते है यह देखे सेडो इसका फॉंट हम रख देते है यह फॉंट आप कोई भी फॉंट चूज कर सकते हैं यह देखे और भी बहुत सारे यह देखिए तो हम यह ही फॉंड हमको अच्छा लगा फ्रेंड तो यह हम रखेंगे उसके बाद आप इमोजी भी कुछ भी रख सकते हैं यहां फेस्बूक इंस्टाग्राम यह देखे हैं हम इसको रख देते हैं यहां पर अब देखे तो फ्रेंड आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंट में जरूर बता हैं तो मिलते हैं फ्रेंड अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद करेंगे